नमस्कार, आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. मैं अलीशा जुनेजा आपके लिए लाई हूं 5 राज्यों की बड़ी खबरें। 5 वर्षीय बच्चे के साथ पड़ोसी युवक ने किया कुकर्म। ब्लॉगर्स ने जमाया चंडीगढ़ में रंग। हरियाणा की बेटी के निधन पर 2 दिन का शोक। नवविवाहिता ने पति पर लगाया अप्राकृतिक यौन संबंध का आरोप। हरसिमरत बादल ने ट्वीट की सुषमा स्वराज के साथ बेहद यादगार तस्वीर। लुधियाना में माइनिंग अधिकारियों पर लाठियों रोड से हमला। हिमाचल कैबिनेट की बैठक आज, कई अहम फैसले होंगे। हिमाचल के नाहन से रहा सुषमा स्वराज का गहरा नाता। ऑटो चालकों को दिल्ली सरकार का तोहफा, मीटर अपग्रेडेशन शुल्क 400 रुपए निर्धारित। एनसीआर में सुबह सुबह महसूस किए गए भूकंप के झटके। अब खबरें विस्तार से।
सेक्टर 31 थाना अंतर्गत में पड़ोसी युवक के 5 वर्षीय बच्चे से कुकर्म करने का मामला सामने आया है। बच्चा रोते हुए घर पहुंचा और सारी बात अपनी मां को बताई। इसके बाद मामले की सूचना पुलिस को दी गई। सेक्टर 31 थाना पुलिस ने पॉक्सो एक्ट व अन्य धाराओं में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अब ब्लॉगिंग का क्रेज तेजी के साथ बढ़ता जा रहा है। यह एक डायनेमिक इंडस्ट्री बन चुकी है। यह सिर्फ ब्लॉगिंग नहीं रह गई, बल्कि यह माइक्रो ब्लॉग्स, ब्लॉग्स, इन्फ्लुएंसर्स और सोशल मीडिया तक पहुंच चुकी है। देश के ऐसे ही नामचीन ब्लॉगर्स के लिए बुधवार को चंडीगढ़ के एक होटल में एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस और पीपल चॉइस और एडिटर चॉइस अवार्ड का आयोजन किया गया। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल समेत उनके मंत्रिमंडल के अनेक मंत्री पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज की अंतिम यात्रा में शामिल हुए। सीएम और कृषि मंत्री ओपी धनखड़ ने उनकी अर्थी को कंधा भी दिया। हरियाणा सरकार ने दिवंगत आत्मा के सम्मान में 7-8 अगस्त का राजकीय शोक घोषित किया है। रतिया क्षेत्र के गांव की नवविवाहिता ने अपने पति पर अप्राकृतिक संबंध बनाने और नग्न करके घर में घुमाने का आरोप लगाया है। पति, सास ससुर समेत अन्य ससुराल जनों पर दहेज उत्पीड़न और मारपीट करके घायल करने के आरोप भी लगाए गए हैं। घायल नवविवाहिता को सरकारी अस्पताल में दाखिल करवाया गया। महिला हेल्प डेस्क अधिकारी ने इसकी पुष्टि करते हुए उचित कार्रवाई की बात कही है। केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने सुषमा स्वराज के साथ एक यादगार तस्वीर ट्वीट की और श्रद्धांजलि देते हुए दिल छू लेने वाली बात लिखी। हरसिमरत ने लिखा कि देश ने आज एक महान शख्सियत खो दी है और मैंने एक बड़ी बहन को खो दिया। उनके जाने से जो खालीपन रह जाएगा वो कभी नहीं भरेगा। वाहे गुरु उन्हें शांति दें। देश की उस महान आत्मा को मेरा शत शत नमन।
लुधियाना के गांव खड़क में मंगलवार देर रात माफिया ने माइनिंग अधिकारियों पर हमला कर दिया। हमले में 3 मुलाजिम घायल हो गए। वह देर रात सिविल अस्पताल पहुंचे। बुधवार सुबह उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। पुलिस आरोपियों पर केस दर्ज कर मामले की जांच कर रही है। हिमाचल मंत्रिमंडल की गुरुवार को राज्य सचिवालय में चल रही बैठक में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में कई अहम फैसले लिए जाने संभावित हैं। इस बैठक में नौकरियों में हिमाचलियों को तरजीह देने, बीएमबी बिजली प्रोजेक्टों का बकाया लेने के फार्मूले पर चर्चा करने और नो डिटेंशन पॉलिसी समाप्त करने के मामले पर चर्चा संभव है। सिरमौर से भी पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज का गहरा नाता रहा है। दिवंगत सुषमा स्वराज व पूर्व मंत्री श्यामा शर्मा की मित्रता इतनी घनिष्ठ थी कि सुषमा के एम्स में दाखिल होने की खबर सुनते ही आधी रात को श्यामा शर्मा दिल्ली के लिए निकल पड़ी। एम्स में जब वह पहुंची तब तक भारत की बेटी सुषमा स्वराज अंतिम सांसें ले चुकी थी। दिल्ली के ऑटो रिक्शा चालकों के लिए खुशखबरी है। दिल्ली सरकार ने ऑटो किराया बढ़ाने के तहत मीटर अपग्रेड करने के बाद होने वाली सड़क जांच को समाप्त कर दिया है। इतना ही नहीं, अब मीटर को अपग्रेड करवाने के लिए भी अधिकतम 400 रुपये वसूले जाएंगे। पहले यह शुल्क करीब 1000 रुपये तक वसूला जाता था। दिल्ली एनसीआर में गुरुवार को सुबह सुबह भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 5.8 मापी गई और इसका केंद्र अफगानिस्तान बताया जा रहा है। हालांकि दिल्ली एनसीआर में कितनी तीव्रता का भूकंप था यह अभी पता नहीं चल सका।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।